साथियों आज आत्म विश्वात से भराये देश अब मोदी की गारंटी देख रहा है साथियों गारंटी देने के लिए बहुत हिम्मत लगती है गारंटी ऐसे नहीं दी जाती है जब पूरी तरह कमिटमेंट होता है पूरी तरह रोड मैप होता है और मन में एक संकल्प होता है कि मैं इस काम को करके रहूँगा कितनी ही बाधाएं क्यों ना आए मैं बहाने बाजी नहीं करूँगा करके रहूँगा तब जाकर के गारंटी निकलती है मेरे लिए ये गारंटी तिनक्षरों का खेल नहीं है ये गारंटी के पीछे पल पल खपाने का इरादा है पल पल आपके नाम पल पल देश के नाम 24 by 7 for 2047 भाजपा ने अपने मैनिफेस्टों में कहा है अगले पांच साल में गरीबों के लिए तीन करोड नए घर बनेंगे देश के हर घर तक पाइप से पानी पहुचेगा और सबसे बड़ी बात मैं यहां सब मौझूद्गों को कहना चाहता हूँ आज कल हर परिवार में कोई अपन नहीं होता है हर परिवार बुजुर्ग माबाप होते हैं दादा दादी होते हैं चाचा चाची होते हैं और घर में जो कमाने वाले लोग होते हैं जो काम करने वाले लोग होते हैं उनके सामने रोजमरा की जिंदगी भी होती है उनके सामने अपने बच्चों के लिए कुछ करने का इरादा भी होता है और ऐसे समय अपने बुजूर्ग माबाप का खयाल रखना और उनको कोईन कोई तो बिमारी उस उमर में आही जाती है दवाई के पीशे, अस्पताल के पीशे खर्चा होता है तो ऐसे हर परिवार को इस बोच से मुक्ति देने के लिए हर 30, 35, 40, 45 साल के उमर के व्यक्तियों को अपने परिवार में अपने सपना पर्रा करने के लिए बोच ज़्यादा न करना सेना पड़े इसलिए मोधी ने गारंटी दी है कि हिंदुस्तान के हर परिवार के सत्तर से उपर की उमर के जो लोग है उन सब को पांच लाख रुपिये तक मुप्त इलाज के जिम्मेवारी मोधी की रहेगी आप पर ये बोच कम होगा ये बोच उन बुजूर्गों को दिलनी में आपका बेटा बैठा है वो उठाएगा अभी हमने गैस सिलिंडर दिये हैं पविश में आपकी रसोई में पाइप से गैस पहुंचेगी जैसे पाइप से पानी आता है वैसे पाइप से बैए गदाधारी ओ गदाधारी आपको देख लिए और फोटू भी निकल गए आप नीचे रखो गदा पीछे वालों को दिखता नहीं है बजरंग बली की जाए आप पहलवान है क्या हमारे तड़सी तो पहलवान रहे है देश के कोने कोने में वंदे भारत जैसी आधुनिक ट्रेने चलेगी और देश बुलेट ट्रेन का सपना भी पूरा होते हुए देखेगा चंद्रयान देखा अब गगनियान भी देखेगा आप रहे आप लाए